Hello and welcome to the extra class English. आज हम करने वाले हैं राइटिंग सेक्शन में letter to editor. सो कुछ इंपॉर्टेंट बातें पहले तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। letter to editor आपका एग्जाम में आता है एट मार्क्स का, ठीक है। एंड यहाँ पे आपको थोड़ी सी इस मार्क्स की डिस्ट्रीब्यूशन जानना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यूजुअली आप लोग सोचते हो कि फॉर्मेट जो है उसको अगर आप लिख के आ जाओगे तो आपको मार्क्स मिल जाएंगे। तो let me tell you, format सिर्फ वन मार्क्स का आता है आपका। उसके बाद जो आपका कंटेंट है वो आता है फोर मार्क्स का, और जो आपका एक्सप्रेशन है वो थ्री मार्क्स का आता है। एक्सप्रेशन में आपकी चीज़ें आती हैं जैसे कि आपने स्पेलिंग ढंग से लिखी है कि नहीं, आप ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंसेस लिख रहे हो कि नहीं, एंड कंटेंट में आपने एक्चुअली लिखा क्या है और किस तरीके से उसको प्रेजेंट किया है। सो ये चीज़ें हैं जिन पे आपको मार्क करते हैं। सो ये मत सोच लेना कि अगर आपने फॉर्मेट लिख दिया तो आपको कंप्लीट मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। कंटेंट भी उतना ही इंपॉर्टेंट है और इसके साथ साथ एक्सप्रेशन जिस तरीके से आप उसको एक्सप्रेस कर रहे हो वो भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। तो ये तो रही एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात। अब ज़रा हम आते हैं कि letter to editor में लिखते क्या है और होता क्या है। देखो, letter to editor बेसिकली लिखा जाता है किसी न्यूज़पेपर के एडिटर को, एंड जो आपको क्वेश्चंस आएंगे वो आते हैं किसी जनरल प्रॉब्लम पे, मतलब कोई जनरल प्रॉब्लम जो सारे के सारे लोग फेस कर रहे हैं एंड जिस पे जो कंसर्न्ड अथॉरिटीज़ हैं अभी तक कोई एक्शन नहीं ले रही हैं डिस्पाइट द फैक्ट कि उनको इतनी बार बोला गया है। सो इन दैट केस उसको हाईलाइट करने के लिए, उस इशू को हाईलाइट करने के लिए आप चाहते हो कि जो लेटर आप लिखो वो किसी न्यूज़पेपर में पब्लिश हो, ताकि मीडिया की हेल्प से या प्रिंटेड मीडिया की हेल्प से वो जो इशू है वो हाईलाइट हो जाए और जो आपकी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए। तो यहाँ पे आपको यही बात ध्यान में रखनी है कि ये जनरल प्रॉब्लम्स पे होगा। फॉर इंस्टेंस आपको क्वेश्चन आ सकता है कि आपकी जो लोकेलिटी है वहाँ पे गार्बेज डिस्पोजल प्रॉपरली नहीं है, तो आपने अपने जो कंसर्न आप कह सकते हैं रेजिडेंट्स वेलफेयर एसोसिएशन है उसको कई बार बोला है लेकिन वो इस चीज़ पे ध्यान नहीं दे रही। सो, इन सब चीज़ों पे आपने ऑलरेडी एक्शन लेने के लिए बोला है लेकिन कोई ले नहीं रहा एक्शन, इसीलिए आप उसको, आप एक लेटर लिखोगे एडिटर को दिखाने के लिए, हाईलाइट करने के लिए इशू को, ताकि इस पर जल्द से जल्द जो एक्शन है वो लिया जाए, ठीक है। तो इसीलिए letter to editor लिखा जाता है जनरल प्रॉब्लम्स पे एंड फॉर्मली इसको लिखा जाता है। तो ये तो बात हुई ये होता क्या है और इसकी जो मार्किंग स्कीम है वो कैसी है। अब मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी इसका फॉर्मेट, एंड फॉर्मेट बताने के बाद मैं आपको बताऊंगी कुछ लाइंस जो आप बिगिनिंग में लिख सकते हो, कुछ लाइंस जो आप मिडिल में लिख सकते हो यानी कि इसकी बॉडी में लिख सकते हो, एंड कैसे आपको इसको एंड करना है। रिमेंबर, फॉर्मेट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे कंटेंट है और उसके साथ साथ एक्सप्रेशन है, इसलिए मैं आपको वो दोनों चीज़ें अभी प्रोवाइड करूँगी। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि इसका फॉर्मेट क्या है।
सो, इसका फॉर्मेट अगर हम देख लें तो बाकी सारे बिजनेस लेटर्स की तरह यहाँ भी आप देख सकते हैं सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस आएगा, यानी कि जो आपका एड्रेस है, जो कि हो सकता है कि आपको क्वेश्चन में गिवन हो, हो सकता है ना हो, तो आप अपने आप से बना के लिख सकते हो और अगर गिवन है तो वेल एंड गुड, आपको वही लिखना है। सेंडर्स एड्रेस के बाद नेक्स्ट आते हैं हम देखते हैं डेट पे, डेट आपको लिखनी है। उसके बाद हम देखते हैं रिसीवर्स एड्रेस, यानी कि जिसको आप भेज रहे हो उसका एड्रेस, जो कि गिवन हो सकता है आपके क्वेश्चन में। अगर आपके क्वेश्चन में ये सारी चीज़ें गिवन है देन वेल एंड गुड, अगर नहीं है तो आपको खुद लिखनी पड़ेगी। तो वहाँ पे आप रिसीवर्स एड्रेस लिखोगे, मोस्टली ये गिवन होगा क्योंकि आपको बताया गया होगा कि आपको इस न्यूज़पेपर के एडिटर को लिखना है, चाहे वो द हिंदू हो, टाइम्स ऑफ इंडिया हो, चाहे वो कोई भी हो। तो रिसीवर्स एड्रेस। उसके बाद हम देखेंगे सब्जेक्ट। सब्जेक्ट में आप लिखोगे कि आप क्यों लिख रहे हो, क्या है ये, तो वो आप बहुत ही छोटे तरीके से लिखोगे, फ्रेज में लिखोगे। उसके बाद आप लिखोगे सैल्यूटेशन, जहाँ पे आप लिखोगे सर या मैम, जो भी एडिटर होंगे उनको, एंड देन जो बॉडी है वो शुरू हो जाएगी। And when the body will end, उसके बाद कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजिंग, मतलब यहाँ पे आप लिखोगे योर सिंसियरली या योर थैंकफुली, ये लिख के आप अपना नीचे नाम लिखोगे। तो ये जो फॉर्मेट है आप देख ही सकते हो, काफ़ी सिंपल है, सारे बिजनेस लेटर्स में ही ये जो फॉर्मेट है उसको फॉलो किया गया है। तो सबसे पहले अब यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ कि इंट्रोडक्शन में या स्टार्टिंग में आपको कौन सी लाइंस लिखनी है। डोंट फॉरगेट इसकी जो वर्ड लिमिट है वो 100 टू 150 वर्ड्स है। अब 100 टू 150 वर्ड्स एकदम से आपके दिमाग में तो नहीं आने वाले ना, इसीलिए यहाँ पे मैं आपको पहले बताने वाली हूँ कुछ लाइंस है जो मैं आपको दूंगी, आपके दिमाग में रहेंगी, उसको पढ़ लेना और यही फ्रेमवर्क को लेकर एग्जाम में जाना, ताकि जब क्वेश्चन आए तो आपको सिर्फ उसको लिखना हो, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं बिगिनिंग कैसे करोगे आप अपने letter to editor की। Let's have a look. So आप अपने लेटर को कुछ इस तरीके से स्टार्ट कर सकते हो कि I am writing to you in order to highlight. And इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब मैं ये इसलिए लिख रही हूँ क्योंकि मैं इस इशू को हाईलाइट करना चाहती हूँ। So like I have already told you कि आप letter to editor तब लिखते हैं जब आपको लगता है कि जिन लोगों को आपने पहले बोल रखा है, जो आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हो कि उसका सोल्यूशन चाहिए, वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं या कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं वो, तो वो कोई एक्शन ले, इसीलिए आप इसको ये न्यूज़पेपर में चाहते हो कि ये पब्लिश हो, है ना। तो इसीलिए हम इसको इसी तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं कि I am writing to you in order to highlight. मैं हाईलाइट करना चाहती हूँ या चाहता हूँ इस इशू को एंड इसीलिए लिख रहा हूँ। Next, through the columns of your esteemed newspaper, यानी कि आप ऑब्वियसली चाहते हो कि वो आपका जो लेटर है उसको पब्लिश करे, है ना, जो आपकी प्रॉब्लम है उसको हाईलाइट करे, तो आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा उनको आराम से बोलना पड़ेगा कि through the columns of your esteemed newspaper, कि आपका कॉल जो पेपर है वो न्यूज़पेपर है वो इतना एस्टीम्ड है, इतना ज़्यादा गुड रेप्यूटेशन का है, so through that I want कि मैं ये मैसेज जो है वो कन्वे कर सकूँ। या आप लिख सकते हो कि through the medium of columns of your esteemed newspaper, कि ये जो न्यूज़पेपर है एक मीडियम बन रहा है किस चीज़ का, जो मैं इशू है उसको हाईलाइट करना चाहता हूँ या चाहती हूँ उसका, ठीक है। The next can be I am writing this letter in order to draw your attention या जो कंसर्न रिस्पॉन्सिबिलिटी जिसकी है उसकी अटेंशन टुवर्ड्स द इशू, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको स्टार्ट कर सकते हो। रिमेंबर ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइंस है क्योंकि आपका जो कंटेंट है वो फोर मार्क्स का है, उसके अकॉर्डिंगली आपको मार्क किया जाएगा एंड तीन मार्क्स आपके एक्सप्रेशन के हैं, यानी कि ग्रामेटिकली करेक्ट होना चाहिए, स्पेलिंग्स ठीक होनी चाहिए। सो ये लाइंस याद करके जाना तो आपके लिए ईजी रहेगा। तो ये कुछ लाइंस है जो आप बिगनिंग में यूज़ कर सकते हो। अब मूव ऑन करते हैं कि बॉडी में आपको क्या-क्या लाइंस को इंक्लूड करना है। Let's have a look. So body की अगर हम बात करते हैं तो आप बिगिन कर सकते हो, यही कुछ लाइंस है जो इसमें लिख सकते हो, जैसे कि the residents face many problems. For instance, जैसे मैंने आपको गार्बेज डिस्पोजल का एग्जाम्पल दिया था कि भाई गार्बेज डिस्पोजल प्रॉपर नहीं है, तो उसके लिए आपने काफ़ी सारे जो कंसर्न अथॉरिटीज़ हैं उनको बोल दिया, लेकिन उन्होंने एक्शन नहीं लिया है। तो जब आप लिख रहे हो तो आप लिख सकते हो कि भाई रेजिडेंट्स को जो प्रॉब्लम्स है वो these are the problems that they are facing. And ये कुछ मैंने बेसिकली इस तरीके से लाइंस लिखी हैं जो कि जनरल प्रॉब्लम्स को टारगेट करती हैं एंड आपको जो क्वेश्चन आएगा वो भी जनरल प्रॉब्लम्स पे ही आएगा कि ये प्रॉब्लम है जो आपके लोकेलिटी में हो रही है, आपके आसपास हो रही है या आपने फेस करी है, ये जनरल प्रॉब्लम होगी। इसीलिए मैंने जो लाइन्स है वो भी इसी तरीके से दी है ताकि किसी भी क्वेश्चन में ये फिट इन हो जाए। अपार्ट फ्रॉम दैट ये भी चीज़ को ध्यान में रखना कि ज़रूरी नहीं है कि इसमें से एक दो लाइन्स ही जो है या इनमें से एक ही लाइन है जो आप लिख सकते हो। आप इनमें से कोई भी लाइन कहीं भी बॉडी में लिख सकते हो एज जो आपकी जो सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंगली एंड जितने ये सेंस बना सके उसके अकॉर्डिंगली। फॉर इंस्टेंस अगर मैं यहाँ पे लिखना चाहूँ कि द रेजिडेंट्स, रेजिडेंट्स में फेस मेनी प्रॉब्लम्स और उसके बाद मैंने जो प्रॉब्लम्स हैं वो लिख दी एंड उसके बाद आप लिख सकते हो यहाँ पे the most annoying thing is, तो इन लाइंस को आप शफल करके भी लिख सकते हो, इसमें से कुछ लाइंस को याद करके भी लेकर जा सकते हो बिकॉज ये आपके लिए ईजी होगा। सो नेक्स्ट है various complaints have been filed, काफ़ी सारी कंप्लेंट्स जो है वो फाइल कर चुके हैं। देन द मेन रीज़न, मतलब कोई रीज़न जो है, ठीक है, या फिर द मोस्ट अनोइंग या important thing is. Then apart from that I believe that your newspaper will be helpful. So ये कुछ लाइन्स है जो आप लिख सकते हो। अच्छा, अगर आपको कोई प्रॉब्लम का इस तरीके से क्वेश्चन आता है तो कोशिश करना कि अगर आपको कोई सोल्यूशन समझ आ रहा है तो वो भी आप उसमें लिखने की कोशिश करो, but not more than one और टू लाइंस। जैसे गार्बेज डिस्पोजल का ही एग्जाम्पल ले लेते हैं तो आप लिख सकते हो that trash cans should be placed near the localities या इन द लोकेलिटीज़, ठीक है। इस तरीके से कोई सोल्यूशन भी अगर आपके दिमाग में आता है तो वो भी आप लिख सकते हो, क्वेश्चन पढ़ के ही आपको वो समझ आएगा। तो इससे क्या होगा, जब आपका जो कंटेंट है वो पढ़ेंगे, जो भी एग्जामिनर होंगे, जो भी चेक कर रहे होंगे, तो ये भी मोर इम्प्रेस्ड, ठीक है। सो ये कुछ लाइन्स हैं जो आप बॉडी में लिख सकते हो। अब देखते हैं कि आप letter to editor को एंड कैसे करोगे या क्या क्लोजिंग लाइंस होंगी जो आप लिखोगे।
Let's have a look. So ending की अगर हम बात करते हैं तो अभी आपको पता नहीं है कि आपका लेटर जो है वो पब्लिश किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा, जो एडिटर है उस लेटर को एक्सेप्ट करेंगे या नहीं करेंगे। तो इसलिए we will do it on a positive note. तो आप कैसे लिख सकते हो कि I request you to highlight this issue, मैं रिक्वेस्ट करती हूँ या करता हूँ कि आप इस इशू को हाईलाइट करो अपने न्यूज़पेपर के थ्रू, या फिर I hope this issue will, uh, will be brought into light, ये जो इशू है इसको सामने लेकर आया जाएगा ताकि जो कंसर्न अथॉरिटीज़ हैं उस पर एक्शन ले सकें, या फिर I expect my letter to find a suitable space in your newspaper, मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ या कर रही हूँ कि मेरा जो लेटर है आपके न्यूज़पेपर में या न्यूज़पेपर के कॉलम जो है वहाँ पे एक स्पेस उसको मिल सके ताकि मेरा जो इशू है वो हाईलाइट हो सके। सो, जैसे मैंने आपको बताया ऑलरेडी, यहाँ पे मैंने कुछ ही लाइंस लिखी हैं, आप बाकी सारी लाइंस के लिए you can always download the app and वहाँ पे आप नोट्स में देख सकते हैं आराम से, आपको सारी लाइंस जो है वो मिल जाएंगी जो आप लिख सकते हो। सो, यही थी आपकी बिगनिंग की लाइन जो आप लिख सकते हो, बॉडी में आप क्या लिख सकते हो, और मैंने आपको बताया कि आप एंडिंग में क्या लिख सकते हो। सो, इन छोटी छोटी चीज़ों को ध्यान में रखना कि 8 मार्क्स का आएगा ये, जहाँ पे सिर्फ 1 मार्क्स हैं आपके फॉर्मेट के, 4 मार्क्स आपके कंटेंट के हैं, 3 मार्क्स हैं आपके एक्सप्रेशन के। अपार्ट फ्रॉम दैट मैंने आपको बता दिया कि letter to editor क्यों लिखा जाता है letter to editor को। फिर मैंने आपको ये बताया कि आपको उसके साथ साथ बिगनिंग में क्या लाइंस लिखनी है, मिडिल में क्या लाइन लिखनी है और एंडिंग में आपको क्या लाइंस लिखनी है। एंड आई अश्योर यू, अगर आप इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखोगे तो आपके 8 के 8 मार्क्स आ सकते हैं in this question. So that's all for this video. इस वीडियो में हमने किया letter to editor. Now until the next video, keep practicing, keep learning.
That I'm better off right here without you. That I'm better off right here without you.